दिल्ली में वैसे तो कई फेमस जगहें हैं घूमने के लिए, लेकिन बचपन से जो दिल्ली वालों का फेवरेट स्पॉट रहा है वो है दिल्ली का चिड़ियाघर। अब चिड़ियाघर कब और कैसे बना और यहाँ पर जानवरों का ख्याल कैसे रखा जाता है, ये सबके मन में एक बड़ा सवाल रहता है। तो चलिए घूमते हैं आज दिल्ली के चिड़ियाघर में और जानते हैं इससे जुड़ी कुछ दिलचस्प बातों के बारे में। So welcome to the National Zoological Park in Delhi. यहाँ से आप बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स ले सकते हैं जिसका टिकट प्राइस है 70 rupees per person and for kids this is 40 rupees per person. यहाँ पर अंदर बहुत चलना पड़ता है और इन व्हीकल्स से ये सफ़र थोड़ा सा आसान हो जाता है। बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स लेने का एक फ़ायदा और भी है कि इनके ड्राइवर्स आपको स्टॉप आने से पहले गाइड कर देते हैं कि कौन सा जानवर कहाँ है, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो सके। चिड़ियाघर को 1959 में बनाया गया था, जिसका डिज़ाइन श्रीलंका के मेजर वाइमन और वेस्टर्न जर्मनी के कॉल हैगबर्ग ने बनाया था। 214 एकड़ में फैले इस जू में जानवरों और पक्षियों की 99 प्रजातियां हैं और 200 तरह के पेड़ हैं। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अमेरिका और एशिया से लाए गए पशु पक्षी भी देखे जा सकते हैं।
सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे ब्लैक बक्स, नीलगाय, चीतल और अगर आप लकी रहे तो आपको मोर देखने को भी मिल जाएंगे। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये है भारतीय गैंडा यानी इंडियन राइनोसोर्स। ये दोनों राइनोस इस जू के मोस्ट पॉपुलर एनिमल्स में से एक हैं। राइनोस हर्बीवोरस यानी शाकाहारी होते हैं। इनका वजन 1600 से 2700 किलो तक का होता है। ये मोस्टली अकेले रहना पसंद करते हैं, इसलिए इनके ज़्यादा झुंड नहीं होते और ज़्यादातर राइनोज आपको आराम करते हुए नजर आएंगे।
चिड़ियाघर में करीबन 1300 जानवरों का घर है। यहाँ अफ्रीकन हाथी, वाइट टाइगर, ऑस्ट्रेलियन काकेटूस व अफ्रीकन मकाओ और मगरमच्छ आदि कई पशु पक्षी देखने को मिलेंगे।
ज़ू में जो मुझे पहला वाइल्ड एनिमल देखने को मिला वो है ये वाइट टाइगर्स। लोगों को लगता है कि वाइट टाइगर टाइगर की एक डिफरेंट स्पीशीज है, लेकिन ऐसा नहीं है। इनमें कुछ जेनेटिक म्यूटेशंस आ गए हैं जिनकी वजह से इनका स्किन कलर वाइट है। इनके वाइट स्किन कलर की वजह से इनके लिए जंगल में छिपना काफ़ी मुश्किल होता है, जिससे इनके सर्वाइवल के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। वाइट टाइगर्स अब आपको खुले जंगल में नहीं मिलेंगे, मोस्टली आप सिर्फ इन्हें ज़ू में ही देख सकेंगे।
चिड़ियाघर में जितने भी जानवर रखे गए हैं इनका खासा ख्याल रखा जाता है। यहाँ इन्हें बिल्कुल जंगल जैसा एनवायरनमेंट दिया गया है और साथ ही इनकी डाइट का प्रॉपर ख्याल रखा जाता है।
सारी एनिमल्स की स्पीसीज़ और एनिमल्स जो हैं ये सब कैप्टिविटी में हैं। इसके लिए प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट्स हैं, प्रेस्क्राइब्ड IVRI की गाइडलाइंस हैं, प्रेस्क्राइब्ड CZA की गाइडलाइंस हैं। उनके अकॉर्डिंग सभी एनिमल्स के लिए हमको डाइट देना होता है, जिसके लिए एक अलग से सेक्शन हमारे ज़ू के अंदर मुहैया कराया हुआ है, कमिश्री सेक्शन उसको बोला जाता है, जिसमें सभी एनिमल्स को फूड कमेटी के द्वारा पहले चेक किया जाता है और कई मानकों से उसको निकाला जाता है। Then उसके बाद में ये सभी बीट्स में डिस्ट्रीब्यूट होता है और बीट्स में फिर हमारे जो बीट कीपर्स हैं उनके द्वारा जानवरों को दिया जाता है। एनिमल के किसी भी प्रकार के ट्रीटमेंट के लिए उसके लिए हमारे पास एक हॉस्पिटल विंग है और बाकी अलग से टीम रहता है जो लैब सैंपल टेस्टिंग और कंपाउंडर्स जो हैं वो 24/7 एनिमल की हेल्थ केयर को मॉनिटर करते हैं।
ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये है बब्बर शेर का बाड़ा। लॉयंस जंगल में पूरी फैमिली बनाकर रहते हैं और साथ ही पूरे जंगल पर राज करते हैं क्योंकि वो बहुत ही डेयरिंग होते हैं। और इस जू में this lion is the main centre of attraction.
Delhi zoo Pragati Maidan में स्थित है, जहां पहुंचने के लिए आप ब्लू लाइन मेट्रो पकड़ के प्रगति मैदान स्टेशन पर उतर सकते हैं। पार्क में एंट्री के लिए टिकट प्राइस है 80 रुपीज़ पर पर्सन और 12 से 15 साल के बच्चों के लिए 40 रुपये पर पर्सन। सर्दियों में चिड़ियाघर सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खुला रहता है, जबकि गर्मियों में सुबह 8 बजे से शाम 6 बजे तक खुला रहता है। शुक्रवार को ज़ू बंद रहता है।
अगर आपको वाइल्ड लाइफ पसंद है या आप नेचर लवर हैं तो आपका यहाँ आना तो बनता ही है। तो इंतजार किस बात का, pack your bags, grab your cameras and get ready for adventure. अब मैं मिलूंगी आपसे अगले हफ्ते और एक्सप्लोर करवाऊंगी आपको फिर एक नई डेस्टिनेशन। तब तक के लिए।